दोस्तों आज सेकेंड October है, जैसा कि आप सभी जानते भी होंगे, एंड आज गांधी जयंती है। उसी तरह से साथ ही साथ अगर आप नोटिस करो तो लाल बहादुर शास्त्री जी का भी आज जन्म दिवस है, ठीक है, उनकी बर्थ एनिवर्सरी है। तो इन दोनों पर्सनैलिटी से हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। चाहे आप देखो ना, जो हमारा स्वच्छ भारत अभियान वाला इनिशिएटिव था, तो कहीं ना कहीं वो गांधी जी की लाइफ से ही इंस्पायर्ड था। उसके अलावा भी उनके जो आइडियाज़, नॉन वायलेंस, सत्य, अहिंसा, ठीक है ना, स्वराज का उनका कॉन्सेप्ट हो गया, सर्वोदया का कॉन्सेप्ट हो गया, अंत्योदय की वो बात करते हैं, ये सारे कहीं ना कहीं आज भी बहुत ज़्यादा रेलेवेंट हमें देखने को मिल जाते हैं। सिमिलरली बात करें लाल बहादुर शास्त्री जी की, तो उनका भी जो जय जवान जय किसान की बात उन्होंने करी, ठीक है ना, जो लीडरशिप स्किल उन्होंने उस टाइम के ऊपर दिखाए, वो अपने आप में बहुत ही लीडरशिप के एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल बन के आते हैं। तो चाहे आप मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की बात करो जहाँ पर आप गांधी जी के बारे में पढ़ते हो, या फिर आप पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री की बात करो जहाँ पर आपने लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में पढ़ा होगा, तो ये दोनों चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लैरिटी होनी चाहिए। एंड अगर आपने नहीं पढ़ा तो डेफिनेटली आप इनको मतलब you know जिन्होंने पढ़ा है वो रिवाइज कर सकते हैं चीज़ों को। और यहाँ से क्वेश्चन गांधी जी के से तो यूपीएससी में हर साल बनते ही बनते हैं। उसी तरह से अगर हम बात करें तो आप नोटिस कर पाओगे जो जीएसटी रेवेन्यू ग्रोथ है उसमें थोड़ी सी कमी आई है, ऑल्दो नंबर इंप्रूव हुआ है, 1.62 लाख करोड़ के आसपास हम चल रहे हैं, पर पिछले सितंबर के हिसाब से इस सितंबर में 10.2% की ग्रोथ है। पिछले मंथ्स में देखोगे तो थोड़ी ग्रोथ ज़्यादा थी, 10.8% के आसपास। तो ग्रोथ हो रही है, अच्छी बात है, ठीक है ना, थोड़ी और ग्रोथ भी यहाँ पे पॉसिबल हमें देखने को मिल सकती है। उसी तरह से अगर हम बात करें ना एटीएफ, एटीएफ क्या होता है? एविएशन टर्बाइन फ्यूल, जो जेट के अंदर फ्यूल नहीं होता उसको एटीएफ बोलते हैं, तो उसके दाम बढ़ा दिए गए हैं। उसी तरह से कमर्शियल एलपीजी प्राइसेस होते हैं, उसके दाम बढ़ गए हैं। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ों के हमें दाम बढ़ते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो दो-, दोस्तों डेट है आज की 2 October 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर News Discussion के अंदर। एक चीज़ समझते हैं, देखो जैसे कल 1 October थी, बेसिकली कल नया महीना स्टार्ट हुआ था, आज सेकेंड October है। तो आप नोटिस करोगे कि हमारा एग्जाम कब आ रहा है, मई में एग्जाम है, ठीक है, यूपीएससी का। तो लगभग ना 8 महीने से भी अब तो कम समय हमारे पास यहाँ पे बचा हुआ है, लगभग I think 237 days है शायद, राइट। अब ऐसे टाइम के ऊपर जब टाइम धीरे धीरे कम होता जा रहा है तो हमें अपनी तैयारी को भी और ज़्यादा सुदृढ़ करने की ज़रूरत है। अगर अभी तक भी अगर आप थोड़ा you know lethargic feel कर रहे थे या फिर लग रहा था कि नहीं यार अभी एग्जाम दूर है, तो I think अब टाइम आ चुका है कि अपनी तैयारी को और भी हम बेहतर कर पाएँ। और देखो तैयारी को बेहतर करने का सबसे बड़ा तरीका यही है कि आप अपनी तैयारी के अंदर हमेशा कंसिस्टेंट रहें, राइट। कल देखो पिछले आई मीन वीकेंड के ऊपर कुछ एग्जाम्स हुए, जैसे आरएएस का एग्जाम हुआ, बीपीएससी का एग्जाम हुआ, और बहुत सारे बच्चों ने यूट्यूब के माध्यम से भी, टेलीग्राम के माध्यम से भी ये चीज़ बताई कि बहुत सारे क्वेश्चन आपके प्रीलिम बूस्टर News Discussion से आए, सुमित सर के एडिटोरियल डिस्कशन से आए, कुछ इकोनॉमी के क्वेश्चन बाकी और जगह से भी आए जो हम Discuss करते हैं। तो कहीं ना कहीं आप नोटिस कर पा रहे हो कि अगर आप अपनी तैयारी के अंदर कंसिस्टेंट हैं तो डेफिनेटली आपकी प्रोबेबिलिटी बहुत अच्छी बनती है कि आप Current Affairs और बाकी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से कवर कर पाओ। इनफैक्ट ना ये सिर्फ 2 एग्जाम्स की बात नहीं है, उससे पहले भी चाहे आप यूपीएससी के कुछ एग्जाम देख लो या जो हमारा आरबीआई ग्रेड भी हो गया, और भी बहुत सारे एग्जाम्स को लोग ना अक्सर कमेंट्स में लिखते रहते हैं कि सर इस एग्जाम में ये क्वेश्चन आपके पढ़ाए हुए से आया। तो काफ़ी बार ना स्टूडेंट्स मेरे से ये पूछते हैं कि सर ऐसा कैसे हो पा रहा है कि you know कि अच्छी एक हिट रेट हम मेंटेन कर पा रहे हैं। देखो उसका भी मैं आपको एक रीज़न बताता हूँ, पर आप इस चीज़ को समझना कि ये सारे एग्जाम्स ना रिलेटिव एग्जाम्स होते हैं। आपको ये नहीं करना कि मान लो कि दस क्वेश्चन आ रहे हैं और आप एक्सपेक्ट करो कि यार दस के दस क्वेश्चन ही मेरा मेरे पढ़ाए हुए में से आ जाए। नहीं ना मैं ऐसा क्लेम कर रहा हूँ, ना ही शायद ये चीज़ पॉसिबल है। पर रिलेटिव एग्जाम होने की वजह से फ़ायदा ये होता है ना कि अगर लेट से आपका जो पार्टनर, आपका जो कॉम्पिटिटर है, अगर वो दस में से तीन या चार क्वेश्चन ठीक कर रहा है लेट से Current Affairs में, पर अगर आपके अच्छे कंसिस्टेंट Current Affairs करने की वजह से लेट से सात से आठ क्वेश्चन ठीक होते हैं, तो आप ऑलरेडी एक विनर हो चुके हो। गेटिंग द पॉइंट. तो ये मत सोचो कि यार मैं कहीं ऐसा पढ़ूँ कि इतना Current Affairs पढ़ूँ कि दस के दस क्वेश्चन ठीक हो जाए। ऐसा करके आप गलत कर रहे हो। देखो आपको एक बैलेंस बनाना पड़ेगा between static and current. Getting the point. और वो करंट का आप अच्छा तैयारी यहाँ से बहुत अच्छे से कर सकते हो, जैसा कि पिछले एग्जाम्स के अंदर देखने को मिला भी है। मैं ना एक चीज़ के अंदर बिलीव करता हूँ, द थिंग इज़ कि आपको ना टॉपिक्स कवर करने होते हैं, ना कि अपना NewsPaper. ठीक है, मैं आपको ना इसका सीक्रेट भी समझाता हूँ कि कैसे ऐसा पॉसिबल हो पा रहा है कि हर एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस की हमारी हिट रेशियो है, जो कि बाकी और जगह से बहुत बेहतर है। इसका ना बहुत ही एक लॉजिकल और साइंटिफिक रीज़न है, मैं आपको समझाता हूँ। आपको जो भी मैं पढ़ाता हूँ ना, उसकी एक इस तरह से एक मैं शीट मेंटेन करता हूँ। ये यहाँ पर आप देख सकते हो हर मंथ की इस तरह से ना, आप कोई भी मंथ ओपन करना चाहोगे, जनवरी फरवरी से लेकर सितंबर तक हर किसी चीज़ की शीट है। यहाँ पर मैं नोटिस करता हूँ कि लिखता हूँ कि कौन कौन से टॉपिक्स मैंने कवर कर दिए हैं, गेटिंग द पॉइंट, और कौन से कवर करने, मतलब कौन से कवर कर दिए हैं बेसिकली। अब देखो जैसे फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे मैंने आज आपको जो भी आए, ये सेकेंड सितंबर की बात है, मान लो मैंने आपको ईडी के बारे में पढ़ाया यहाँ पे। अब ऐसा नहीं होगा कि अगले एक हफ्ते तक बात चल सकती है, हो सकता है ईडी के बारे में एक हफ्ते तक डिस्कशन होता रहे कि ईडी ने अब ये कर दिया, ईडी ने वो कर दिया, तो मैं रोज़ आपको वो न्यूज़ नहीं पढ़ाऊंगा। गेटिंग द पॉइंट. रोज़ मैं आपको ईडी के बारे में डिस्कशन नहीं करूंगा, हो सकता है एक दिन और कर दूं बस, इससे ज़्यादा नहीं। तो इस वजह से होता पता क्या है कि बीस से बाईस मिनट के अंदर ना आपका पूरा टॉपिक्स कवर हो जाते हैं। कोई ये कहे कि सर ने ये टॉपिक नहीं पढ़ाया, मतलब टॉपिक नहीं बोल सकता कोई, हो सकता है कोई बंदा बोले कि सर आपने ये न्यूज़ नहीं पढ़ाई, वो इसलिए नहीं पढ़ाई क्योंकि वो कल कवर हो चुकी है, वो परसों कवर हो चुकी है, ये पिछले एक हफ्ते अंदर कवर, कवर हो चुकी है। मेरी आपसे एक चैलेंज है कि आप ना इस तरह से आप देखो, पूरी टीम ना ऐसे एनालाइज करती है, हर संडे को बैठ के भी एनालिसिस होता है कि कोई टॉपिक तो नहीं था जो छूट गया हमसे, उसको हम अगले वीक के अंदर कैसे कवर करें। गेटिंग द पॉइंट. तो कभी भी ना मैं NewsPaper कवर करने के अंदर बिलीव नहीं करता, मैं बिलीव करता हूँ टॉपिक कवर करने के अंदर कोई टॉपिक आपका छूटना नहीं चाहिए। इसी वजह से हो पता क्या रहा है कि बीस से बाईस मिनट देने के बावजूद भी इतने सारे क्वेश्चन हमारे पढ़ाई में से आ रहे हैं। रीजन बीइंग यही है कि अप्रोच है, एक साइंटिफिक अप्रोच है, इस तरह से हर चीज़ को मेंटेन किया जाता है। ऐसा नहीं कि आज NewsPaper में ये आ गया चलो ये पढ़ा देते हैं, ये फ्रंट पेज के ऊपर है चलो इसको भी पढ़ा देते हैं, नहीं, कोई लॉजिक तो होना चाहिए उस चीज़ का। आपको मैं आप एक चैलेंज देता हूँ, आज जैसे दो अक्टूबर है ना, आप प्रीलिम बूस्टर को एक महीना फॉलो करो इकतीस अक्टूबर तक, और जो आपके कंसर्न्स है ना कि सर मतलब जो Current Affairs हमें बहुत ही डर लगता है, ट्रस्ट मी एक महीना फॉलो करने के बाद आपका ये डर बिल्कुल खत्म होने वाला है। एक चैलेंज लो अपने साथ कि I will be consistent for UPSC, ठीक है ना। चाहे अपनी नोटबुक में लिखो, आप यूट्यूब कमेंट्स में लिख सकते हो, या अपने आप से एक वादा करो कि I will be consistent for UPSC and realise trust me कि कंसिस्टेंसी आपको यूपीएससी या जिस भी एग्जाम के लिए आप टारगेट कर रहे हो उसको रियलाइज करने के अंदर आपकी बहुत हेल्प करने वाली है। I know थोड़ा मोटिवेशन आज ज़्यादा हो गया, बट इंपॉर्टेंट था क्योंकि अब हमें अपनी तैयारी को भी और सुदृढ़ करने की ज़रूरत है। चलो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is project उद्भव। अब ये क्या है, देखो इंडियन आर्मी ने ना एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम क्या है, प्रोजेक्ट उद्भव। इसमें होगा क्या, इसमें आप नोटिस करोगे जैसे फॉर एग्जांपल आप चाणक्य का आप अर्थशास्त्र के बारे में जानते होंगे, इस तरह से ना हमारी बहुत सारी ना कुछ एंशिएंट टेक्स्ट हुए हैं, बिल्कुल सही बात है, उनमें काफ़ी अच्छी अच्छी बातें करी गई हैं। उनके अंदर इंडिया की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, ठीक है ना, बेसिकली स्टेट क्राफ्ट हो गया, war craft, diplomacy, grand strategy, इन सभी चीज़ों की बात करी गई है। अब हम पता क्या चाहते हैं, जो हमारी ये जो ट्रेडिशनल नॉलेज है, जो इतनी इंपॉर्टेंट नॉलेज है, उसको कहीं ना कहीं ना मॉडर्न के साथ इंटीग्रेट करें। सोच पा रहे हो कि ये traditional state craft, war craft, इन सभी चीज़ों को हम अपनी मॉडर्न के साथ कनेक्ट करें एंड कहीं ना कहीं अपनी जो फोर्सेज हैं उनको और भी बेहतर बना पाएँ। यही है प्रोजेक्ट उद्भव। इसको स्टार्ट किसने किया था? स्टार्ट हुआ था ये 2021 के अंदर बाय इंडियन आर्मी और साथ साथ United Service Institution of India, जो कि एक डिफेंस थिंक टैंक है। यहाँ पर एक तरह की हम इंडिया की खुद की स्ट्रेटेजिक वोकेबलरी भी बनाएंगे, ठीक है ना, जो कि इंडिया की फिलोसफी के अंदर रूटेड होगी, इंडिया के कल्चर के अंदर रूटेड होगी। तो एज ओल्ड विजडम, जो इतने सारे पुराने के जो हमारे बुक्स हैं उनके अंदर जो विजडम है, कहीं ना कहीं उसको हम मॉडर्न मिलिट्री जो आजकल लर्निंग्स है उनके साथ कहीं ना कहीं इंटीग्रेट करेंगे, कुछ थॉट्स ड्राइव होंगे एंड प्रॉपरली हम अपनी चीज़ों को और भी बेहतर बना पाएंगे। कौटिल्य के अलावा भी और चीज़ों को स्टडी किया जाएगा, ठीक है ना, और भी जो डिफरेंट डिफरेंट बुक्स होती हैं, तो डेफिनेटली इससे हमारी जो डिप्लोमेसी, वॉरफेयर, इसके अंदर एक डेफिनेटली एक बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिल गया। डेफिनेटली आपको यही मेजरली ध्यान रखना है कि कौन इसको, किसका ये प्रोजेक्ट है एंड साथ ही साथ इस प्रोजेक्ट का आखिर अर्थ क्या है। अगले टॉपिक की तरफ चलें, that is tea exports. देखो जो टी बोर्ड है ना, जो कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी मतलब एक लॉ के थ्रू बनी हुई बॉडी है, कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है? Ministry of commerce and industry के अंदर। उनके हिसाब से ना हमें अगर कहीं ना कहीं अपने एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करना है तो उसके लिए ज़रूरी क्या है, ज़रूरी है हम बल्क से ना ब्रांडेड पैकेज की तरफ जाएं। ऐसा नहीं कि बल्क में मतलब करें, उसकी जगह ब्रांडेड पैकेजिंग करेंगे ना तो कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट बूस्ट होने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी ज़्यादा यहाँ पे है, ऐसा यहाँ पे टी बोर्ड का मानना है। थोड़ा सा अगर हम नोटिस करेंगे ना, इन्होंने कुछ सुझाव दिए हैं कि कैसे टी एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाना चाहिए, जैसे स्टार्टअप्स उसमें आ सकते हैं, ठीक है ना, साथ साथ वैल्यू एडिशन हो सकती है कि कैसे उसके अंदर वैल्यू ऐड करें, ये सारे अलग अलग कुछ तरीके बताए गए हैं। थोड़ा अगर इसकी हिस्ट्री में चलेंगे ना तो आप नोटिस करोगे जो टी प्लांटेशन थी वो दरअसल में ना ब्रिटिशर्स ने स्टार्ट करी। प्लांटेशन होती हैं बड़े बड़े फार्म, बड़े बड़े फार्म्स के ऊपर, ये हमें देखने को मिल जाती है। टी के रिगार्डिंग कुछ क्लाइमेटिक कंडीशंस को आप ज़रा नोटिस करना। पहली बात तो ये कि ट्री को, टी को ग्रो करने के लिए वार्म क्लाइमेट चाहिए, बट मॉइस्ट फ्री क्लाइमेट होना चाहिए थ्रू आउट द ईयर. बहुत अपने आप में ना कई बार ना ऐसा ही पूछ लेगा कि इस पर्टिकुलर क्रॉप को आइडेंटिफाई करो जिसमें ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो आपको वहाँ पता होना चाहिए चीज़ों को। इसके साथ में अगर आप नोटिस करोगे, ठीक है ना, बीच बीच में यहाँ पे फ्रीक्वेंट शावर्स होने चाहिए जो कि इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो। बहुत ज़्यादा बारिश होगी तब भी खराब है, बहुत कम होगी तब भी खराब है इस चीज़ के लिए। ये कौन सी सॉइल के अंदर ग्रो करता है? ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट्स के अंदर, जहाँ पर आपकी वेल ड्रेन्ड सॉइल होनी चाहिए, पानी वहाँ पर खड़ा नहीं रहना चाहिए, ठीक है ना। Fertile soil rich in humus and organic matter, वो सबसे बेस्ट रहती है। और साथ ही साथ जो टी होती है ना, लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री होती है। कभी आप गए हो पहाड़ों के ऊपर, ठीक है ना, कभी आप जैसे हिमाचल गए हो या फिर आप लेट से असम वगैरह गए हो, तो आपने नोटिस किया होगा कि वहाँ पर ना बहुत सारे जो इनफैक्ट महिलाओं का रोल बहुत रहता है, वो पत्तियाँ तोड़ते हैं जो चाय की पत्तियाँ होती हैं, तो काफ़ी सारे लोगों की यहाँ पे ज़रूरत होती है। चीप लेबर यहाँ पे और स्किल्ड लेबर होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन सी टी प्रोड्यूसिंग स्टेट सबसे ज़्यादा पॉपुलर है? वो है आपका असम हो गया, आपकी दार्जिलिंग और जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट बहुत ज़्यादा फेमस है, वेस्ट बंगाल हो गया, तमिलनाडु, केरला, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय, आंध्र प्रदेश एंड त्रिपुरा, ये यहाँ पर इसकी कुछ मेजर टी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हमें देखने को मिलती हैं। इंडिया अच्छा खासा एक्सपोर्ट भी करता है, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल रशिया, यूएई, ईरान, यहाँ पर एक्सपोर्ट हमारा मेजर जाता है। पर ध्यान रखना, India is not the largest exporter. कल को स्टेटमेंट आ जाएगी ना कि क्या इंडिया लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है, द आंसर इज रॉन्ग. यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे, जैसे फॉर एग्जांपल चाइना के आप एक्सपोर्ट्स आप देख सकते हो 2022 के लिए, ठीक है, ये वाला नंबर आपको येलो वाला नंबर लेना है 2022 के लिए। उस तरह से इंडिया कम है उसके कंपैरिजन में, श्रीलंका भी ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है अच्छा खासा। तो India is not the largest exporter basically, आप इस मुद्दे को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक एक बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है कि जो अफगानिस्तान एम्बेसी है ना दिल्ली के अंदर, वो शट डाउन कर गई है। कल फर्स्ट October थी, कल ही इसको शट डाउन किया गया। और क्या कारण था अफगानिस्तान एम्बेसी इन न्यू दिल्ली को शट डाउन करने का? देखो एक्चुअली जो उन्होंने रीज़न दिया ना अफगानिस्तान एम्बेसी ने, उन्होंने ये बोला कि इंडियन गवर्नमेंट से उनको उतना अच्छी सपोर्ट नहीं मिल रही। एक्चुअली में अगर आप नोटिस करोगे 2021 में आप जानते हो ना कि तालिबान की सरकार वहाँ पे फॉर्म होती हुई देखने को मिली है और इंडिया ने अभी तक इसको रिकॉग्नाइज नहीं किया हुआ, ठीक है ना। इंडिया चाहता है कि वहाँ पर एक प्रॉपरली रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट बने। इंडिया के भी कुछ कंसर्न्स हैं अफगानिस्तान के अंदर, पर अफगानिस्तान को ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं अफगानिस्तान के लोगों के इंटरेस्ट मीट नहीं हो रहे, प्लस गवर्नमेंट की तरफ से उतनी यहाँ पे सपोर्ट वगैरह नहीं मिल रही। इस वजह से उन्होंने डिसाइड किया कि अफगानिस्तान एम्बेसी जो न्यू दिल्ली के अंदर है, लैक ऑफ सपोर्ट की वजह से उसको यहाँ पे शट डाउन किया जाएगा। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। पहली बात तो आप ये समझो कि इसको रिलीज कौन करता है। इसको रिलीज किया जाता है बाय डब्ल्यू आई पी ओ, यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। अब इसके अंदर क्या देखा जाता है कि बेसिकली कोई कंट्री इनोवेशन के अंदर कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है। स्पेशली जैसे हम बात करते हैं ना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है, आपके पेटेंट्स, आपके कॉपीराइट्स, आपके ट्रेडमार्क्स, इन सभी चीज़ों के अंदर। साथ ही साथ उसकी वजह से कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट कैसा हो रहा है उनकी सर्विसेज का, इन्वेस्टर्स का कितना वहाँ पे कॉन्फिडेंस है उस चीज़ के अंदर, क्या वहाँ पर अच्छे खासे इंजीनियर्स हो गया, आपके साइंटिस्ट हो गया, उनके ग्रेजुएट्स कितने हैं, ये सारे अलग अलग यहाँ पे पैरामीटर्स यहाँ पे देखे जाते हैं। उस हिसाब से देखा जाता है कि कोई कंट्री इनोवेशन के अंदर कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो एक्चुअल में क्या हुआ है, ज़्यादा कोई बदलाव नहीं हुआ। पिछले साल भी इंडिया चालीसवें रैंक पे ही था, आज भी इंडिया चालीसवें रैंक पे ही है, तो पिछले साल के कंपैरिजन में कोई बदलाव नहीं हुआ है। पर अगर हम बात करें ना 2015 के मुकाबले में, 2015 में इंडिया एट्टी फर्स्ट रैंक के ऊपर था, पर आज चालीसवें रैंक के ऊपर है। तो डेफिनेटली पिछले कई सालों के अंदर हमारी गवर्नमेंट का जो फोकस रहा है रिसर्च एंड डेवलपमेंट को इंप्रूव करने के अंदर, वहाँ पर अच्छे काम की वजह से ये चीज़ें अचीव हम कर पाए हैं, ठीक है ना। अगर आप नोटिस करोगे, ठीक है ना, काफ़ी अच्छे हमें हेल्प करता है, कहीं ना कहीं बताता है कि साइंस टेक्नोलॉजी इनोवेशन हो गया, इनके अंदर हम कैसा परफॉर्म करते हैं। तो टोटल 132 कंट्रीज़ को यहाँ पे देखा जाता है, उस हिसाब से 80 इंडिकेटर्स के बेसिस के ऊपर इनको चेक किया जाता है। तो स्विट्जरलैंड हो गया अब आपका फर्स्ट प्लेस के ऊपर है, स्वीडन, यूएस, ये उसके बाद हमें देखने को मिल जाते हैं top 5 countries, Sweden, USA, UK, Singapore और स्विट्जरलैंड तो टॉप के ऊपर है ही है। इंडिया का जैसे मैंने आपको बताया इंप्रूव होता रहा है कहीं ना कहीं रैंक, जैसे स्टार्टअप इकोसिस्टम बढ़ा है हमारा, नॉलेज कैपिटल मतलब लोगों के जो हमारे you know services के सेक्टर के अंदर स्पेशली अगर मैं बात करूँ, प्राइवेट सेक्टर ने भी अच्छा काम किया है। तो ये कुछ चीज़ों की वजह से भी अच्छा हमारे परफॉर्मेंस साल दर साल बढ़ती जा रही है। और आईसीटी सर्विसेज हो गया, इनका एक्सपोर्ट हमारा बढ़ा हुआ है, ठीक है। वेंचर कैपिटल बाहर पैसा वगैरह काफ़ी अच्छा खासा आता है, इवन बाहर से भी पैसा आता है, ठीक है ना। साइंस एंड इंजीनियरिंग के अंदर ग्रेजुएट्स काफ़ी अच्छे हैं, आर एन डी इन्वेस्टर्स हैं, तो ये अच्छी बातें हैं यहाँ पर। और बात करें ना अगर लोअर मिडिल इनकम ग्रुप्स की, तो वहाँ पर इंडिया की टॉप मोस्ट पोजीशन है, और central and south Asian region के अंदर भी इंडिया टॉप मोस्ट पोजीशन के ऊपर है, तो ये भी एक अपने आप में अच्छी बात है। स्पेशली अगर हम बात करें बेंगलुरु, दिल्ली, चेन्नई, मुंबई क्लस्टर्स, ये काफ़ी अच्छा यहाँ पे परफॉर्म कर भी रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें थोड़ी आपको ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के रिगार्डिंग पता होनी चाहिए। थोड़ा डब्ल्यू आई पी ओ के बारे में जान लेते हैं, वीपो के बारे में। तो वीपो दरअसल में ना दुनिया की जो यूएन की स्पेशल एजेंसी है उनमें one of the oldest agencies आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। इसका क्रिएशन हुआ था कब, 1967 के अंदर, ताकि कहीं ना कहीं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का प्रोटेक्शन हो पाए दुनिया भर के अंदर। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर नहीं था, पर इंडिया ने 1975 के अंदर इसको यहाँ पे ज्वाइन कर लिया। पैलेस्टीन का इसके अंदर परमानेंट ऑब्जर्वर स्टेटस है और इसके हेडक्वार्टर्स आपको जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर देखने को मिल जाएंगे। एक बिहार के रिगार्डिंग एक और न्यूज़ है, that is Bihar to get second tiger reserve in Kaimur district. देखो एक्चुअल में क्या है, ये जो कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, ये बिहार का सेकंड टाइगर रिजर्व बनने वाला है। अब आपके दिमाग में आएगा सर इससे पहले कौन सा था? देखो जो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व आपको देखने को मिलता है ना, अभी तक का ये एकमात्र हमें टाइगर रिजर्व है जो कि बिहार के अंदर है। It is the only national park भी है बिहार के अंदर, वो भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर ये सेकंड जो कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात कर रहा हूँ, ये सेकंड यहाँ पर टाइगर रिजर्व बिहार का बनने वाला है। ये सेंचुरी आपको दो पार्ट्स में डिवाइड होते देखने को मिल जाएगी, एक प्लेन वाला एरिया, एक प्लेटू वाला रीजन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। 1979 के अंदर इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। यहाँ पर आप फौना की बात करो, यहाँ पर आपका लेपर्ड हो गया, स्लॉथ बियर, चीतल, सांबर, वाइल्ड पिग, नील गाय और चौसिंगा। चौसिंगा डेफिनेटली ध्यान में रखना, फॉर फोर होर्न्ड जो एंटीलॉप होता है उसको चौसिंगा बोलते हैं। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट कुछ फौना देखने को मिल जाते हैं। फ्लोरा की बात करें तो खैर हो गया, पालस हो गया, ये कुछ इंपॉर्टेंट फ्लोरा भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो बाकी तो हम समझ ही गए, ठीक है ना।
वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो पहली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी ये बिहार की, और साथ साथ ही लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। बाकी अगर आप नोटिस करोगे जो संजय दुबरी टाइगर रिजर्व है, पन्ना लैंडस्केप है मध्य प्रदेश के अंदर, उसके साथ कनेक्टेड है। यूपी की जो चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसके साथ भी ये यहाँ हमें कनेक्टेड देखने को मिल जाती है। साथ में ही थोड़ा सा एनटीसीए के बारे में जानने की कोशिश करें, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, तो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, एक्ट के थ्रू बनी हुई बॉडी है बेसिकली, 2005 के अंदर एस्टैब्लिश किया गया था under the recommendation of tiger task force. और मिनिस्ट्री कौन सी है, ministry of environment forest and climate change, ये भी हमें यहाँ पे पता होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा विद रिगार्ड्स टू बलूचिस्तान। देखो यहाँ पर हुआ क्या है ना, आप पाकिस्तान के बारे में जानते होंगे, तो पाकिस्तान के अंदर ना एक प्रोविंस है बलूचिस्तान के नाम से, बहुत बार ना न्यूज़ में भी रहता है, ठीक है ना, काफ़ी बार पाकिस्तान के अगेंस्ट कुछ नारे भी यहाँ पे लगते हैं। तो बलूचिस्तान के अंदर ना एक जगह है, बेसिकली डिस्ट्रिक्ट है, मस्टूंग डिस्ट्रिक्ट, ठीक है ना। यहाँ पर ये बेसिकली एक सुसाइड अटैक हुआ है जहाँ पर कम से कम तिरपन लोगों की मौत हो गई है और सेवेंटी बाकी लोगों को इंजर हमें देखने को मिल गया है। यहाँ पे थोड़ा ना इसकी लोकेशन के ऊपर आप फोकस करना, या फिर अभी इधर ही देख लो, ये लार्जेस्ट प्रोविंस है बलूचिस्तान की। अगर हम बात करूँ एरिया के रिस्पेक्ट के अंदर, तो लार्जेस्ट प्रोविंस कौन सी है, बलूचिस्तान। यहाँ पर आपको डेजर्ट वगैरह देखने को मिल जाएंगे, माउंटेन रेंजेस भी आपको देखने को मिलती हैं, जैसे कि सुलेमान हो गया, तोबा ककार रेंजेस हो गया, ये आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा यहाँ पे ना आ, स्टेट, यहाँ पे जो पाकिस्तान की स्टेट है, यहाँ पे लोगों की आवाज़ को दबाने की कोशिश करती है, ठीक है, उस वजह से काफ़ी बार ना कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह देखने को यहाँ पे मिलते रहते हैं। एक नेशनलिस्टिक मूवमेंट यहाँ पे चल रही है 1948 से भी, आज के टाइम के ऊपर भी ना काफ़ी उसके रिगार्डिंग बात होती रहती है। यहीं पर ना आपको बलूचिस्तान के अंदर ही ग्वादर पोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये देखो, ये है आपका ग्वादर पोर्ट, ठीक है ना। आप जानते हो चाबहार पोर्ट के बारे में जानते हो, चाबहार पोर्ट कहाँ पर है, ईरान के अंदर। इंडिया कनेक्टिविटी के लिए उसको यूज़ करता है, अफगानिस्तान के लिए, ठीक है, और बाकी हमारे प्रोजेक्ट्स के भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पर उसके बिल्कुल पास में ही 72 किलोमीटर दूर ही आपको ग्वादर पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा, जो कि बलूचिस्तान के अंदर ही हमें देखने को मिलता है, जो कि CPEC, China Pakistan economic corridor, जो इंडिया की सॉवरेनिटी के अगेंस्ट है, ठीक है ना, उसका यहाँ पे एक पार्ट है। यहाँ पर इसकी अगर हम बात करें, ऑयल रिजर्व्स हो गया, बाकी और नेचुरल रिसोर्सेज हमें अच्छे खासे बलूचिस्तान के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो ये भी आपको थोड़ा लोकेशन पर्सपेक्टिव से या बाकी चीज़ें भी आपको थोड़ी पता होनी चाहिए। आज के डिस्कशन के बेसिस के ऊपर कुछ मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ, इनका मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बताओगे कौन सा इनमें से ठीक है कौन सा गलत है। साथ ही साथ एक ना मुद्दा मुझे Discuss करना है इलेक्टोरल बॉन्ड का आपके साथ आने वाले दिनों के अंदर, तो ये Homework आपको मैं दे रहा हूँ, ठीक है, इसको भी समझा दूंगा मैं कि आखिर इलेक्टोरल बॉन्ड होते क्या हैं क्वेश्चन आंसर के माध्यम से ही। देखो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छे खासे टॉपिक ना क्वेश्चन आंसर के माध्यम से भी हमारे कवर होते रहते हैं। उसी तरह से एक टॉपिक मैंने लास्ट वीक Discuss किया था कोर सेक्टर इंडस्ट्रीज के रिगार्डिंग, इसका आंसर भी मुझे आप नीचे कमेंट्स में बताओगे। देखते हैं कितना आपको याद है, कि आपने ऑर्डर में एक्चुअल में उसको याद किया जो मैंने आपको बताया था या नहीं। लास्ट वीक जो ट्रू फॉल्स पूछे थे उनके आंसर Discuss कर लेते हैं। मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ के बारे में, तो क्या ये लेबोरेटरी में प्रोटीन्स होते हैं? बिल्कुल ठीक बात है, जो कहीं ना कहीं हमारे जो एंटीबॉडीज़ का बिहेवियर है उनको मिमिक करते हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल हमें ये करेक्ट देखने को मिल जाएगी। दूसरा बात करो टोटो शब्द संग्रह, बेसिकली टोटो एक लैंग्वेज मैंने आपके साथ Discuss किया था, वेस्ट बंगाल के you know northern side में देखने को मिलती है, भूटान के बिल्कुल पास में।
वहाँ पर ये चीज़ होती है। तो क्या ये द्रविडियन लैंग्वेज है? The answer is false. कौन सी लैंग्वेज थी ये? ये साइनो तिब्बतियन लैंग्वेज थी और इसकी लोकेशन हमें बिल्कुल पता ही है। तीसरा बात करें कि इंडिया का जो फर्स्ट सेट है ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट्स का, तो वो गुजरात के कोस्ट के ऊपर है। नहीं, ये बात भी गलत है, ये है आपका तमिलनाडु स्टेट के अंदर। एंड लास्टली PRIP scheme जो है वो कहीं ना कहीं इंडिया के अंदर स्ट्रेंथ करना चाहती है रिसर्च इंफ्रास्ट्रक्चर को, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर आपकी करेक्ट हो जाएगी। जो क्वेश्चंस दिए थे, जैसे फॉर एग्जांपल अगमास के बारे में मैंने आपको क्वेश्चन पूछा था, तो बिल्कुल ठीक है, जो अगम भी जिनको बोलते हैं, एक तरह से ये एंशिएंट इंडियन टेक्स्ट है जो कहीं ना कहीं बताते हैं कि कैसे रिचुअल्स होने चाहिए एंड साथ ही साथ ना कि कौन से पुजारी होने चाहिए, ठीक है ना, हमने Discuss किया था इसके बारे में, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट बन जाएगा। उसी तरह से एडजर्नमेंट साइन डाई की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर थोड़ा समझने की कोशिश करना, काफ़ी सारे बच्चों ने ना इसका आंसर गलत दे दिया। देखो एडजर्नमेंट की जब हम बात करते हैं ना, आई होप आपको ना डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के अंदर फ़र्क पता होगा, जैसे समनिंग हो गया या फिर एडजर्नमेंट हो गया। पहले एडजर्नमेंट ही बता देता हूँ। एडजर्नमेंट की बात होती है कि मान लो कोई सिंगल सिटिंग चल रही है, ठीक है ना, इस सिटिंग का कहीं ना कहीं अगर वर्क हमें सस्पेंड हो जाता है उसको बोलते हैं एडजर्नमेंट। हो सकता है कुछ घंटों के लिए, कुछ दिनों के लिए, कुछ हफ्तों के लिए ये काम सस्पेंड हुआ हो, फिर बाद में कहीं ना कहीं you know रीअसेंबली होगी, ठीक है ना, वो बता देते हैं, टाइम स्पेसिफाई कर देते हैं कि रीअसेंबली कब होनी है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि एडजर्नमेंट से ना आपका सेशन जो होता है वो यहाँ पर टर्मिनेट नहीं होता। क्या टर्मिनेट होती है? आपकी जो सिटिंग होती है वो टर्मिनेट होती है। और एडजर्नमेंट की पावर किसके पास है? आपके जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं उनके पास यहाँ पावर होती है। और अगर यही जो एडजर्नमेंट होती है वो बिना किसी टाइम पीरियड के, बेसिकली एक इनडेफिनेट टाइम पीरियड के लिए अगर वो एडजर्नमेंट होए, उसको क्या बोलते हैं? एडजर्नमेंट साइन डाई। अब यहाँ पर पहला स्टेटमेंट देखो, वो कह रहा है कि एडजर्नमेंट साइन डाई का अर्थ है एक सेशन को टर्मिनेट करना। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, वो सिटिंग को टर्मिनेट करता है, सेशन को टर्मिनेट नहीं करता। देखो प्रोरोगेशन जो होता है ना, प्रोरोग आप जानते होंगे प्रोरोगेशन के बारे में। प्रोरोगेशन के अंदर क्या होता है, आपका जो सेशन होता है वो टर्मिनेट हो जाता है। जो कौन करता है? जो आपके प्रेसिडेंट साहब करते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं आपको एडजर्नमेंट, प्रोरोगेशन जो आपको पता होना चाहिए। तो पहला स्टेटमेंट ना सेशन की वजह से गलत हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है जो पावर होती है प्रिसाइडिंग ऑफिसर की बात होती है, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। उसने पूछा क्या था? नॉट करेक्ट पूछा था, तो पहला स्टेटमेंट आपका बिल्कुल बेसिकली इनकरेक्ट है, सेकंड करेक्ट है, तो इसका answer option number A one only होगा। अगर देखो आई एम वेरी सॉरी अगर आपको थोड़ी बैकग्राउंड डिस्टर्बेंस आ रही है, कल से ये चीज़ नहीं होगी, ठीक है ना। तो आज के लिए I am really very sorry अगर आपको कोई बैकग्राउंड डिस्टर्बेंस आई हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे Telegram channel PW OnlyIAS official पे जाके इस लेक्चर की पीडीएफ भी एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। आई होप आज का सेशन आप सभी को अच्छे समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.